हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है राजेश और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Stock Finder में एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ से आज हम बात करेंगे Yes Bank लिमिटेड पर। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक पर हमें उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे पर क्लोजिंग होते हुए देखने को मिली थी और इसमें अगर हम लास्ट सिक्स मंथ के रिटर्न की बात करें तो देखेंगे आप तो यहाँ पे लगभग हमें उन्नीस परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ अभी तक देखने को मिला है। और इससे पहले भी हम लोगों ने इस स्टॉक को कवर किया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। अगर Yes Bank के चार्ट को देखें तो बहुत ही सिंपल चार्ट है। जिस तरीके से हम लोगों ने इस स्टॉक में सपोर्ट निकाले थे, जिस तरीके से हम लोगों ने इसके टारगेट और रेजिस्टेंस निकाले थे, देखिए उसी तरीके से हमें ये स्टॉक काम करता हुआ देखने को मिल रहा है। इसमें सिंपली एक पैरेलल चैनल में स्टॉक में रेंज में चल रहा है। नीचे की साइड में अगर आप देखिए तो ये एक ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे मैं वीकली टाइम फ्रेम यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे भी आप देखेंगे तो सपोर्ट था, यहाँ पे भी सपोर्ट था और ऊपर की साइड में हमें इसी तरीके से रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। आप यहाँ भी देखेंगे तो यहाँ भी रेजिस्टेंस था और यहाँ पे फिर ब्रेकआउट हुआ और ऊपर की तरफ निकला, फिर वापस से स्टॉक में सपोर्ट देखने को मिला, नीचे आया और अभी देखिए यहाँ से वापस से सपोर्ट से ऊपर की तरफ घुमा है स्टॉक। बट अभी यहाँ पे हमें देखने को मिला है कि यहाँ पे स्टॉक में अभी करंट में हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला है। इस रेजिस्टेंस को जो ऊपर की जो ट्रेंड लाइन आ रही है, इस तरीके से अगर हम ट्रेंड लाइन ये मार्क करते हैं तो इस तरीके से आप देखिए ऊपर की साइड में कंटिन्यू हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला है और स्टॉक में अभी भी यहाँ पे हमें सेलिंग देखने को मिली है। इस लेवल को स्टॉक क्रॉस नहीं कर पा रहा है। जब स्टॉक इस लेवल को क्रॉस करेगा तो स्टॉक में एक और हमें तेज़ी देखने को मिलेगी। अभी के लिए क्या कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर देखिए तो अभी जो स्टॉक है वो अपने सपोर्ट से काफ़ी दूर आ चुका है। और अगर बात करें अभी जो इसके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, एक इंपॉर्टेंट लेवल है एटीन रुपीज़ थर्टी पैसे का। अगर स्टॉक एटीन रुपीज़ थर्टी पैसे का जो लेवल निकल के आ रहा है इसको ब्रेक करता है। स्टॉक में सपोर्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं जो सपोर्ट निकल के आ रहे हैं इस पैटर्न के अनुसार, यहाँ पे हमारे जो पैटर्न से सपोर्ट निकल के आ रहे हैं वो है सेवनटीन रुपीज़। सेवनटीन रुपीज़ का लेवल ऐसा है, अगर स्टॉक एटीन रुपीज़ थर्टी पैसे के लेवल को Breakdown करता है तो यहाँ पे हमें कहीं ना कहीं इस स्टॉक में इस लेवल पर आके सपोर्ट देखने को मिल सकता है और सेवनटीन रुपीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है इस स्टॉक के लिए। ऊपर की साइड में जो हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला है वो रेजिस्टेंस यहाँ पे हमारा जो लेवल निकल के आ रहा है वो है ट्वेंटी वन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे। अगर स्टॉक ट्वेंटी वन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे को क्रॉस करता है तो स्टॉक में हमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। उसके बाद जो पॉसिबल लेवल्स हैं वो देखने को मिलेंगे ट्वेंटी फोर रुपीज़ के। तो इस तरीके से आप Yes Bank को ट्रैक कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टॉक है। अगर स्टॉक ये एटीन रुपीज़ थर्टी पैसे को ब्रेक करता है तो स्टॉक वापस नीचे आता है। अगर यहाँ पे एटीन रुपीज़ थर्टी पैसे के लेवल को सस्टेन करता है तो यहाँ से वापस स्टॉक में एक दोबारा से ये अटेम्प्ट कर सकता है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने का। तो इतना ही सिंपल है Yes Bank. अगर इस स्टॉक से रिलेटेड कोई डाउट हो तो कमेंट करिएगा, जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.